Hello friends, मैं हूं छाया और मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम दिवाली स्पेशल dry kachori की रेसिपी बनाएंगे। इसे बनाकर आप 15 से 20 दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम कचौरी के लिए आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो हम लेंगे 1 कप मैदा। तो मैदे को मैंने अच्छे से छान कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे ½ टीस्पून नमक, 1/4 टीस्पून अजवाइन, 2 टेबलस्पून ऑयल। सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। तेल का मोन आटे में अच्छे से लगाना है, इसी से कचौरी क्रिस्पी बनती है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक सेमी सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटा हमें ज़्यादा टाइट नहीं लगाना है। आटा टाइट होगा तो कचौरी अच्छे से सील नहीं होगी और फ्राई करते समय कचौरी खुल जाएगी। तो आटा लगकर तैयार है और आटा हमने थोड़ा सा सॉफ्ट ही लगाया है। अब हम इसे ढककर रख देंगे और अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे। गैस ऑन करके पैन में डालेंगे 1 टेबलस्पून सौंफ, 1 टेबलस्पून खड़ा धनिया, 1 टीस्पून जीरा, 4 लौंग, 7 से 8 काली मिर्च, 2 टेबलस्पून मूंगफली के दाने जिसे मैंने हल्का भूनकर छिलके पहले ही निकाल लिए हैं, 1 टेबलस्पून तिल। सभी को 2 से 3 मिनट तक लो फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे जब तक कि मसालों में से अच्छे से खुशबू नहीं आने लगती। तो मसालों को हमने अच्छे से भून लिया है और मसाले में से अच्छे से खुशबू भी आ रही है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में निकाल लेंगे। तो ठंडा होने के बाद मसाले को हमने मिक्सी जार में निकाल लिया है और अब हम इसमें डालेंगे 2 टीस्पून चीनी, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून Garam Masala, ½ teaspoon Haldi powder, 1/4 teaspoon हींग। तो मिर्च की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम भी कर सकते हैं। अब हम इसे हल्का दरदरा रखते हुए पीस लेंगे। तो मसालों को हमने पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम इसे एक बाउल में निकालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप बारीक वाले फीके सेव। तो हमें सबसे बारीक वाले सेव ही यूज़ करना है। 1 टेबलस्पून किशमिश, 1 टेबलस्पून काजू कटे हुए, 2 टेबलस्पून इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम स्टफिंग की नींबू से भी छोटी छोटी बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सारी बॉल हम इसी तरह बनाकर तैयार कर लेंगे।
तो स्टफिंग की बॉल बनकर तैयार है और आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। अब हम आटे से पूड़ी की साइज़ की लोई काटेंगे। जितनी हमारी स्टफिंग की बॉल है उतनी ही हमें आटे की लोई बनाकर तैयार करना है। लोई को हमें अच्छे से बनाना है, इसमें कोई भी क्रैक नहीं रहना चाहिए। अब हम एक लोई लेंगे, उसे हाथों की सहायता से बड़ा करेंगे और अब हम सेंटर में स्टफिंग की बॉल रखेंगे। स्टफिंग को प्रेस करते हुए आटे से स्टफिंग की बॉल को कवर करेंगे। हमें इसे अच्छे से सील करना है, इसमें कोई भी क्रैक नहीं रहना चाहिए, नहीं तो तलते समय कचौरी खुल जाएगी। तो हमें इसे अच्छे से सील करना है और एक्स्ट्रा आटे को निकाल देंगे। अब हम इसे बॉल का शेप देंगे। इसी प्रकार से हम सारी कचौरी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो सारी कचौरी बनकर तैयार है। तो अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। गैस ऑन करके पैन में तेल गरम कर लिया है। तेल ज़्यादा गरम नहीं करना है। गैस की फ्लेम को लो करेंगे और सारी कचौरियों को तेल में डालेंगे। कचौरियों को हमें लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है। हमें इसे जल्दी जल्दी में फ्राई नहीं करना है, नहीं तो कचौरी ऊपर से तो फ्राई हो जाएगी बट अंदर से कच्ची रह जाएगी। बीच बीच में कचौरियों को हम हिलाते रहेंगे ताकि कचौरियाँ एक समान फ्राई हो। कचौरियों पर हल्का हल्का रंग आने लगा है तो इसे अब हम पलटते रहेंगे ताकि पूरी कचौरियों पर एक समान से गोल्डन कलर आ जाए। तो कचौरियों पर बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है, तो इसे अब हम निकाल लेंगे। कचौरियाँ बनकर तैयार है। ठंडा होने के बाद आप इसे एयर टाइट डब्बे में रखकर 15 से 20 दिन तक यूज़ कर सकते हैं। और इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.